गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर tara shweta arya आपके सामने Kishanganj से AIMIM की महिला जिला अध्यक्षा and a consultant gynaecologist and IVF expert. उम्मीद है आप सभी अपने अपने घरों में सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे, लॉकडाउन का पूरा पालन कर रहे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे so called Arnab Goswami and Palghar के बारे में, जो घटना हुई है उसके बारे में। जो ये जो Palghar में जो भी घटना घटी वो बेहद ही आ, शर्मनाक है, इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली आ, ये आ, हुई है जो भी ये घटना घटी है। मेरे हिसाब से जहाँ तक मुझे पता है कि Arnab Goswami चिल्ला रहे थे टीवी पे ज़ोर ज़ोर से, इतनी ज़ोर से चिल्ला रहे थे तो मैं वही सुन रही थी चिल, उनका चिल्लाना। मैं ये सोच रही थी कि उनको बीच में अगर एक टीवी में बटन होता तो मैं रोक के ये भी बोल देती कि भाई अगर तुम धीरे भी बोलोगे ना ये बात तो भी उतना ही उतना ही शब्द सुनाई पड़ेगा। ये जोर जोर से चिल्ला के जो बोलते हो ना, अगर धीरे भी बोलोगे ना थोड़ा लो वॉल्यूम में तो भी उतने ही शब्द निकलेंगे आपके मुंह से, चिल्लाने से ज़्यादा नहीं निकल जाएंगे। तो हाउएवर उन्होंने पूरी कोशिश की चिल्ला चिल्ला के कि आज सब चुप क्यों हैं, आज सब बोल क्यों नहीं रहे हैं, आज कहाँ गया ये, कहाँ गया वो कैंडल लाइट, कहाँ गया कैंडल मार्च, कहाँ गया, आज सभी इस आ, मामले में चुप हैं। अरे भाई पहले तुम तो चुप हो जाओ, तुम तो धीरे बोलो and behave like a anchor, anchor की तरह बिहेव तो करो। कम से कम जो सामने जिसको डिबेट के लिए बिठाए हो उसकी बात तो सुनो। अगर तुमको ही बोलना है तो फिर डिबेट पे लोगों को क्यों बुलाते हो? हाउएवर पहले ये बात कर लूं मैं कि जो Palghar में जो घटना घटी, शायद ये इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि किसी राज्य के गृह मंत्री को ट्वीट करके ये बताना पड़ा कि ये जो भी घटना घटी जिसमें तीन लोग मारे गए, तीन इंसान मारे गए, मैं इंसान बोलूंगी, और तीन इंसान को मारने के लिए एक भीड़ ने, भीड़ का जो हिस्सा है उन्होंने मारा है, और साफ शब्दों में कहें तो मॉब लिंचिंग हुई है उन तीन लोगों की। तो इस मॉब लिंचिंग में इंतजार था लोगों को कि कहीं से एक मुस्लिम नाम मिल जाए, लेकिन जो इन पे सांप्रदायिक रंग देना चाह रहे थे। लेकिन पहली बार भारत के इतिहास में किसी राज्य के गृह मंत्री को लाइव आकर के ट्वीट आकर ट्विटर पे ट्वीट करके ये बताना पड़ा कि जो भी 101 आदमी इसमें गुनाहगार थे उसमें से एक भी मुसलमान नहीं है। सोचिए कितनी शर्म की बात है, कितनी शर्मनाक ये आ, मतलब खुद में कितनी शर्मिंदगी होती है कि अब हमारे राज्य के जो होम मिनिस्टर हैं उनको ट्वीट करके बताना पड़ रहा है कि जो 101 लोग हैं वो मुसलमान नहीं हैं। यानी कि यहाँ पर हम ये नहीं देख रहे कि कॉज ऑफ द डेथ ऐसा हुआ ही क्यों, भीड़ जो है, भीड़ के हिस्से ने आखिर मारा ही क्यों, ये मॉब लिंचिंग की शुरुआत कहाँ से हुई है, इसको, इसकी जड़ को खत्म करना है। इस पर डिबेट ना हो करके डिबेट इस पर चल रहा है कि वो साधु संत थे, उनके कपड़ों के रंग से पहचाना जा सकता है। उफ बाप रे बाप, सोच के भी ना मुझे ताज्जुब होता है और मुझे हंसी आती है कि किस तरीके का ये लोग डिबेट करते हैं। आप मुझे बताइए कि अगर मैं ये बोलती हूँ कि आप टीवी एंकर हैं, आपको ये बोलना चाहिए कि mob lynching is a crime. अगर उन जिन लोगों की हत्या हुई है, शायद वहाँ के जो लोग थे जिन्होंने इन पर हमला किया था, उनको ये शक था कि उसकी वो तीन लोग चोर हैं, इसलिए उनके ऊपर डंडे बरसाए गए और उन्हें पीट पीट कर मार दिया गया। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपको ये बताना चाहिए कि अगर वो लोग चोर थे भी तो ये हमारे देश में जुडिशरी क्या कर रही है, प्रशासन क्या कर रही है? वो तो कर रही है ना अपना काम, तो पुलिस को अपना काम करने दें। आप पुलिस को अपना काम करने दें, आपको पुलिस को अपना काम करने दें, आपको क्या जरूरत पड़ी हुई है? अरे भाई जुडिशरी है ना, प्रशासन है ना, वो करेंगे अपना काम। आपको कानून को हाथ में लेने की क्या जरूरत है? आपको कानून को हाथ में लेने की क्या जरूरत पड़ी है? और क्या और इस घटना के संबंध में गिरफ्तार जितने भी लोग थे उसमें से एक भी मुस्लिम नहीं है। ये सोच के तो मुझे लगता है Arnab Goswami को रात भर नींद नहीं आई होगी। वो तो ये सोच रहा होगा अब मैं क्या करूं, अब कौन सा बहाना बना के इनको लड़ाऊं, कोई तो बहाना चाहिए, अब तो उनकी दाल गल नहीं रही। अरे भाई तुम इन मुद्दों पर जो चले जाते हो, सांप्रदायिक रंग देते हो, ओ गॉड। एक मिनट,
तो लेट्स स्टार्ट. तो मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि हमारा महान देश जो कि अभी भी एक बहुत ही बड़े जंग से गुजर रहा है, जो कोरोना के जंग से गुजर रहा है।
सो, uh, ये मेरा uh, बनाने का उद्देश्य ये है कि देश में हम ऑलरेडी कोरोना से लड़ रहे हैं, कोरोना का, का जो जंग है वो जारी है। हम सब जितने भी हम भारतीय हैं वो हर एक भारतीय एक सिपाही की तरह हम सारे इस जंग में शामिल हैं और अपना पूरा हंड्रेड परसेंट योगदान दे रहे हैं इस कोरोना को हराने के लिए। तो ऐसे में अगर मेरी आ, मीडिया पर्सन से खासकर ये रिक्वेस्ट है कि आप इन चीजों को सांप्रदायिक रंग ना दें तो ही बेहतर है। आप जो ये चीजों को हर चीज में हिंदू मुसलमान करने लग जाते हैं ना, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता। क्या आपने इस बात पे ध्यान दिया है कि जो राशन कार्ड के लिए जिसमें गरीबों के लिए बोला गया है कि पैसे मिलेंगे, उसका दो दिन से वो खुल नहीं रहा, सर्वर शायद डाउन है। इन चीजों को कौन पहुंचाएगा? इन चीजों की छोटी छोटी डिटेल्स कौन लेगा? ये छोटे छोटे मुद्दे हैं, लेकिन ये मायने रखते हैं। ये छोटे मुद्दे जरूर हैं पर बहुत मायने रखते हैं गरीब के लिए। गरीबी का आलम आप देख नहीं पाएंगे जो हमारे यहाँ चल रहा है। हर दिन हर दिन लोग मर रहे हैं भूख से। इस बात को आप कवर कब करेंगे? इस पर डिबेट करिए ना कि कितने लोग भूखमरी से मरे, इस पर डिबेट करिए, बुलाइए सबको और करिए डिबेट। हम भी देखेंगे कि आप कितने अच्छे एंकर और तब आप कितना सुर में चिल्लाते हैं, तब मैं देखना चाहती हूँ। दूसरी बात, ऐसे समय में जब हम हमें ऐसा लग रहा है कि पूरा विश्व कोरोना से लड़ रहा है, और ऐसे में मुझे लगता है कि हम भारतीय काफी आगे हैं और इस कोरोना को हम बहुत ही अच्छी तरीके से लड़ पा रहे हैं। जहां अमेरिका में हर दिन मुझे लगता है लाखों की संख्या में या हजारों की संख्या में डेथ हो रही है, उसी अनुसार अगर आप इंडिया में देखें तो बहुत कंट्रोल्ड है इंडिया। और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि हम बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हम एक सेक्युलर देश में हैं जहां भगवान की पूजा की जाती है, जहां पर अल्लाह की इबादत की जाती है, जहां पे सिख गुरुओं की आस्था रखी जाती है, जहां जीसस को माना जाता है। ऐसी इन सब का आशीर्वाद हमारे साथ है और हमें अपने भारतीय होने पे गर्व होना चाहिए, क्योंकि हम भारतीय हैं जो कि कोरोना की इस पर महामारी पर जंग जीतने में कामयाब होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बाकी पूरे विश्व ने घुटने टेक दिए हैं, ऑलमोस्ट घुटने टेक दिए हैं, और हम इंडियंस हैं जो कोरोना पे विजय प्राप्त करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में ये जो पालन घर में जो घटना हुई, मैं इसे खुद बहुत शर्मनाक बताती हूँ। बहुत ही ये घटिया ये हुआ है, बहुत ही गंदा ये मेरे हिसाब से ये घटना हुई है। लेकिन मुझे बताइए, क्या इसके पहले जो मॉब लिंचिंग हुई उसमें जो बीजेपी के जो लोग थे उन्होंने उसको सम्मानित किया जिन्होंने मॉब लिंचिंग करके मार दिया? अगर ये ये रोक उन्होंने उस वक्त ही लगाई होती तो शायद अभी तक ये इस तरह का मॉब लिंचिंग जो है ये कब का बंद हो जाता। आप इसको जड़ को, समस्या को जड़ से खत्म करने का क्यों नहीं सोचते हैं? मैं टीवी के एंकर से भी पूछती हूँ, आप इसको जड़ से क्यों नहीं खत्म करते हैं? मॉब लिंचिंग को जड़ से खत्म कीजिए ना। अगर ये मॉब लिंचिंग भीड़ को किसने किसने दिया आ, आ, ये राइट कि वो अपने हाथ में कानून को ले? जब जुडिशरी इंडिया में मौजूद है तो जुडिशरी इसका फैसला करेगी, ना कि कोई और।
तो क्यों आपने, क्यों किस तरीके से आपने कानून को हाथ में लेकर और क्यों ऐसा किया? आपका सवाल ये होना चाहिए। सोचिए कितनी शर्मनाक बात है कि राज्य गृह मंत्री को आकर के राज्य के बताना पड़ रहा है अनिल देशमुख जी को कि 101 में से एक भी मुस्लिम नहीं है और उनका लिस्ट मैंने जारी कर दिया है। बताइए, अगर एक मुस्लिम मिल जाता तो फिर आप काटने निकल जाते एक दूसरे को। उन्होंने तीन को मारा, आप तीस को मारिए, और वो फिर तीस को मारेंगे, वो आप तीन सौ को मारिए। वो कहते हैं ना कि एक आंख के बदले दूसरी आंख तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी, गांधी जी कह के गए थे। तो क्या यही यही करना बाकी है? अरे कुछ तो आप लोग अपना कुछ तो दिमाग लगाइए। अभी ये पॉलिटिक्स करने का टाइम है, ये सैफरन रंग और ग्रीन रंग करने का टाइम है। आप बोलते हैं टीवी पे कि ये सैफरन रंग के कपड़े इन्होंने पहने हुए थे तो हमने दूर से इनको पहचान लिया। शर्म नहीं आती आपको? आप ये बताने से पहले कि कौन मरा, आप बताते हैं कि उनका धर्म क्या है। ये टीवी पे बताया जाता है कि अपराधियों को अब इससे सजा नहीं मिलेगी, अपराधियों को अब धर्म बता करके तब उनको सजा मिलेगी। क्यों भाई, आप ये सब क्यों दिखाते हैं? या तो आप बंद कर दीजिए या फिर इस तरीके की चीजें मत बोलिए। हमारे प्रधानमंत्री ने तो नहीं कहा आपको ऐसा बोलने के लिए, फिर आप क्यों चिल्लाते रहते हैं इस तरह का फालतू बातें क्यों बोलते रहते हैं इस तरह से? तो आप जो हमारा जो हमारी जो स्ट्रेंथ है, ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, ये हमारा स्ट्रेंथ है। और याद रखिएगा, तिरंगा हमेशा नारंगी और ग्रीन कलर दोनों के मिलने से ही बनता है, अकेला नहीं बनता। उसमें तीनों रंग मौजूद होने चाहिए, नारंगी भी, सफेद भी और हरा भी, तभी उसकी खूबसूरती लगती है। इसीलिए हमें रंगों में मत बांटिए, हम सब भारतीय एक हैं, यही हमारा स्ट्रेंथ है और हमें हमारी भारतीय होने पे गर्व है, क्योंकि आज पूरा विश्व कोरोना से जंग हार चुका है या घुटने टेक चुका है। एक सिर्फ भारत है जो आज भी कोरोना से जंग लड़ने में बिल्कुल आगे है और कोरोना से जंग जीतता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए मुझे भारतीय होने पे बहुत गर्व है। हमसे हमारी ये भारतीयता मत छीनिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।